How to fix Windows 11 not shutting down problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Windows 11 के अंदर पे ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपका जो पीसी है वो शट डाउन नहीं हो रहा है, ठीक है, शट डाउन नहीं कर पा रहा है, तो ये वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे कुछ शॉर्टकट तरीके जिसको आप फॉलो करके शट डाउन कर सकते हैं, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और मैं आपको कुछ ऐसा सॉल्यूशंस भी बताऊंगा जिसको अगर आप फॉलो करेंगे तो नेक्स्ट टाइम जब आप शट डाउन करने जाओगे तो आपके लिए प्रोसेस आसान बन जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है, अगर दोस्तों ऐसा कोई भी प्रॉब्लम कोई भी इशू हो जाते हैं, ठीक है, शटडाउन नहीं होते, तो आपको दोस्तों यहाँ पर डायरेक्टली अपना जो कनेक्शन है उसको बंद कर देना है, ठीक है। अपना जो स्विच है उसको बंद कर देना है, या तो फिर अपना सीपीयू को जो है स्विच ऑफ बटन जो है उसको क्लिक कर दीजिएगा। सीपीयू का जो बटन है उसको क्लिक करने से भी बंद हो जाएगा, ठीक है, ये कर सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों आप यहाँ पे ये कर सकते हैं, कीबोर्ड में शॉर्टकट की यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि शॉर्टकट की जो है वो है control A L T and L, ठीक है। सो मैं आपको एक बार शो करके बता देता हूँ कौन सा ऑप्शन है, कैसे शॉर्टकट में कीबोर्ड से आप डिलीट कर सकते हैं, आई मीन नॉट डिलीट, कैसे आप शॉर्टकट में अपना जो यहाँ पर पीसी है उसको कैसे बंद कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे कीबोर्ड मैंने ओपन कर दिया है, on screen keyboard, okay. So यहाँ पे दोस्तों आपको कैसे ऑफ करना है मैं आपको बता देता हूँ। आप दोस्तों यहाँ पर कंट्रोल को प्रेस करेंगे, ठीक है, उसके बाद ए एल टी प्रेस करेंगे, उसके बाद डी ई एल प्रेस करेंगे। तो ये करने से क्या होगा दोस्तों, आपको शटडाउन का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, और आप डायरेक्टली शटडाउन कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पे एक बार आपने जो पीसी है उसको शटडाउन कर लीजिए। शटडाउन करने के बाद में दोस्तों आपको क्या कर, क्या क्या करना है, यहाँ पर आपको ऑन कर लेना है। उसके बाद जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों अपना जो सॉफ्टवेयर है उसको अपडेट कर लीजिएगा, ठीक है, सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको चेक करके देखना है कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं। अगर सॉल्व हो जाते हैं ठीक है, अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम आते हैं तो स्टार्ट बटन पे एक बार राइट क्लिक करके आपके डिवाइस मैनेजर पे जाइए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा। तो आपका जो डिस्प्ले एडेप्टर है उसके प्रॉपर्टीज़ में जाके एक बार चेक कर लीजिए आपके एडेप्टर्स अपडेट की ज़रूरत है या नहीं है, ठीक है। सो यहाँ पर एनवीडिया जो है उस ड्राइवर जे वाला है। सो यहाँ पर अपडेट ड्राइवर का ऑप्शन मिलेगा, तो एक बार ड्राइवर अपडेट चेक करके देखिएगा, ठीक है। सो यहाँ पर आपका जो ड्राइवर है उसको अपडेट वगैरह करके देखिए, अगर आपका जो पीसी है वो शटडाउन वगैरह नहीं होते तो ये करके देख लीजिए। एंड then ओके, सो दूसरा आपको कोई चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ पर बैक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप जाइए अपने कंट्रोल पैनल के अंदर पे। सो कंट्रोल पैनल पर जाइए और यहाँ पे दोस्तों आपका जो लार्ज आइकन है वो ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद पावर ऑप्शन पे जाइए। पावर ऑप्शन पे जाने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन मिलेगा, choose what the power button do का ऑप्शन है यहाँ पे। Change setting data are currently unavailable, तो उसमें आ, क्लिक कर देना है और आपको इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा। तो when I press the power button तो आपको यहाँ पे इसको जो है शट डाउन पे सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। When I press the sleep button इसको आपको स्लीप पे सेट करके रखना है। अगर आप डू नथिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं तो आपको प्रॉब्लम होगा। तो इतना यहाँ पे करने के बाद आपको सेव चेंजेस कर लेना है। सेव चेंजेस करने के बाद दोस्तों आप जो है स्टार्ट बटन पे क्लिक करें, उसके बाद शट डाउन करके देखिए, शट डाउन हो जाएगा, काम करेगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं ठीक है, कई लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो भी जाते हैं। बाई एनी चांस अगर सॉल्व नहीं हो रहा है प्रॉब्लम तो फिर दोस्तों यहाँ पर आप जाइए अपने सेटिंग पर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मिलेगा आपको अकाउंट, ओके नॉट अकाउंट, यहाँ सिस्टम पर जाएंगे और रिकवरी ऑप्शन, ठीक है, सिस्टम पर ही रहिए, रिकवरी ऑप्शन पे जाइए और अपने पीसी को रीसेट कर लीजिए। पीसी रीसेट करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम कम्प्लीटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। कई बार दोस्तों पीसी रिस्टार्ट करना पड़ जाते, रीसेट करना पड़ जाते, तो उसको आप फॉलो कर लीजिएगा। या फिर दोस्तों अगर आपको रीसेट नहीं करना है तो आप किसी टेक्नीशियन को दिखाइए या फिर टेक्नीशियन को घर पे बुला लीजिए और उनसे चेक करवाइए, ठीक है, और आपका प्रॉब्लम सॉल्व कीजिए। तो यही था दोस्तों सॉल्यूशन जो भी है, आप जिसको फॉलो करके प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.